हेलो डियर, कैसे आप सब? मैं rohit dhiman, आप देख रहे हैं rohit dhiman rac channel. सबसे पहले तो मैं बता दूं, Rajasthan instructor का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके बारे में बहुत बड़ा अपडेट है। पहले ही बता देता हूं, अगर आपने ये वीडियो कंप्लीट नहीं देखा तो आपका एग्ज़ाम दिया या ना दिया वो रद्द हो सकता है। तो कंप्लीट जानकारी देखिए, इसी कारण से इन्होंने नोटिफिकेशन भी निकाला। नोटिफिकेशन आज की डेट का है 30/10/2024 का। अब इसके अंदर क्या कहा गया है, सबसे पहले तो मैं बता दूं, इन्होंने बताया है जिन बच्चों का एग्ज़ाम 19 तारीख को है, 20 तारीख को है। 19 तारीख को workshop calculation, electrician, engineering drawing और फीटर, इनके बारे में, और साथ में जिनका एग्ज़ाम 16-18 को है, mechanical, diesel, COPA and employability skill और R A C, refrigeration and air conditioning, इनके बारे में है। देखिए इसके बारे में क्या कहा गया, इन्होंने सीधा सीधा बोला गया है कि सबसे पहले तो आपको एग्ज़ाम बोर्ड के अंदर आना है, तो सबसे पहले तो आपको नंबर 2 पॉइंट दे क्या है, अभ्यर्थी अपने पहचान पत्र में फ़ोटो यदि 3 वर्ष से अधिक पुरानी है, आपको जो फ़ोटो लेके आनी है वो 3 वर्ष से पुरानी नहीं होनी चाहिए। अगर वो 3 वर्ष से पुरानी है तो उसको अपडेट कर लें, अन्यथा आपको एंट्री नहीं मिलेगी। नंबर 3 क्या है कि जो आपका मोड ऑफ एग्ज़ाम है वो C B T come O, O M R होगा, मतलब कि जो लिखित जो पहले हम करते थे पेन के द्वारा गोला भरते थे, ये वही होगा, कंप्यूटर बेस नहीं होगा। और इसके अंदर एक चौथा पॉइंट है, इसके अंदर आपको 4 विकल्प नहीं मिलेंगे, 5 विकल्प मिलेंगे। 4 विकल्प रहेंगे ए बी सी डी, इनके 4 के अंदर आपका आंसर रहेगा, 4 में से एक आंसर रहेगा। लेकिन ऑप्शन ई इन्होंने क्यों दिया है ये इन्होंने कंप्लीट बताया है पॉइंट नंबर 6 में। हाँ, पॉइंट नंबर 5 में क्या बताया इन्होंने, अगर आप अभ्यर्थी को ओ एम आर उत्तर पुत्रिका संबंधित प्रश्न क्रमांक के लिए सही उत्तर ए बी सी डी अर्थात पहले 4 में से केवल एक विकल्प गोला नीले बॉल पेन पॉइंट से आपको गहरा करना है। यदि अभ्यर्थी कोई प्रश्न का उत्तर नहीं देना चाहता तो पांचवा विकल्प ई उसको फिल करना होगा। और आगे इसने बोला गया अगर आप ई को फिल नहीं करते हो तो आपको उस क्वेश्चन का 1/3 मतलब जो नेगेटिव मार्किंग है वो आपको देना होगा। अगर आपको कोई क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा है और आपने 4 ऑप्शन में से कोई फिल नहीं किया, और जैसा इनका रूल है आपको ई फिल करना होगा। अगर आप ई को भी फिल नहीं करते हैं तो आपका 1/3 नेगेटिव मार्किंग मार्क कट होगा। और नंबर 7 में इन्होंने बोला गया है 10% से अधिक प्रश्नों में किसी भी विकल्प गोले को अभ्यर्थी इतना गहरा नहीं किया जा सकता, तो इसके लिए अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा। मतलब अगर आपने मतलब मान लो 120 क्वेश्चन टोटल है, अगर आपने 12 क्वेश्चन ऐसे कर दिए जिसमें से ए बी सी डी और ई पाँचों में से किसी के ऊपर भी आपने कुछ गहरा नहीं किया, उसको पॉइंट नहीं किया है, तो आपको परीक्षा से रद्द कर दिया जाएगा। ये इन्होंने क्लियर कहा है। इनका सीधा मेन मोटिव क्या है, या तो चार ऑप्शन में से एक चूज कीजिए ए बी सी डी, या फिर अगर आपको चार ऑप्शन नहीं आते हैं तो ई को आपको फिल करना ही होगा। अगर आप ई को फिल नहीं करेंगे नेगेटिव मार्किंग होगा। अगर ई को फिल किए बिना दस परसेंट या बारह परसेंट ऐसे हो गए, मतलब दस प्रतिशत परसेंट ऐसे हो गए, तो आपको एग्ज़ाम से क्या किया जाएगा, निकाल दिया जाएगा या उसको गणना नहीं की जाएगी। और इसके अंदर इन्होंने वेबसाइट भी दी है, नंबर नाइन पर इन्होंने वेबसाइट अपनी जारी की है, उसके ऊपर भी आप जाके दे सकते हो। उन्होंने वहाँ पे सारा अपलोड कर दिया है। तो प्लीज़ एग्ज़ाम देने से पहले कंप्लीट नोट डाउन कर ले, कंप्लीट इसको रीड करके जाएं, ताकि आप सभी अच्छे तरीके से एग्ज़ाम दें इसको, और आप जितनी दूर से भी जाओ और एग्ज़ाम अच्छे प्रकार से दो। और इसी कारण से मैंने ये सूचना डाली है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें अधिक बच्चों के पास, ताकि जो जो बच्चे राजस्थान में instructor का वैकेंसी का एग्ज़ाम देने जाएंगे उन सबको ये सूचना पहले मिल जाए, नहीं तो वो बच्चे छूट जाएंगे। तो प्लीज़ वीडियो को वीडियो को शेयर एंड लाइक करना ना भूलें। और थैंक यू सो वीडियो। और इस वीडियो पे आपको आर ए सी ट्रेड के क्वेश्चन बैंक की प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। जो बच्चा तैयारी कर रहे हैं उसके लिए स्पेशलिस्ट है। तो thank you watching video, thank you.